ये जो इंडी गडबंदन वाले हैं ना उनको पता है अब वो कहीं के रहने वाले नहीं हैं और अपनी हार तै देख इंडी गडबंदन के निशाने पर खुद भगवान राम भी आ गए हैं यहां बेतिया में मा सीता की अनुभूती है लवकुष्टी अनुभूती है इंडी गडबंद के लोग जिस तरह प्रभुची राम और राम मंदिर के विरुद बाते बोल रहे हैं ये पूरे बिहार के लोग देख रहे हैं और बिहार के लोग ये भी देख रहे हैं कि भगवान से राम का अपमान करने वालों का साथ कौन दे रहा है यही परिवारबादी हैं जिनोंने दसकों तक राम लला को टेंट में रखा यही परिवारबादी हैं जिनोंने राम मंदिर न बने इसके लिए जीत और कोशिश की आज भारत अपनी विरासत अपनी संस्कृति का सम्मान कर रहा है तो इन लोगों के इसकी भी परिशानी हो रही हैं साथियों यह खेत्रा प्रकृती प्रेमी थारू जनजाती का खेत्रा है थारू समाज में प्रकृती के साथ प्रगती की जो जीवन शैली हम देखते हैं वो हम सब के लिए सबक है आज अगर भारत प्रकृती की रक्षा करते हुए विकास कर रहा है तो इसके पीछे थारू जैसी जनजाती की भी प्रेरणा है इसलिए तो मैं कहता हूँ कि विक्सीद भारत के निर्माण के लिए सबका प्रेरास चाहिए सबकी प्रेरणा चाहिए सबकी सीख चाहिए लेकिन इसके लिए एंडिये सरकार का चार सो पार होना उतना ही जरूरी है है के नहीं है कितना कितना देश को तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनाने के लिए एंडिये एंडिये गरीबी से लोगों को बाहर निकानने के लिए एंडिये एंडिये युवाओं को रोजगार के नए अवसर देने के लिए एंडिये गरीबों को पक्के घर देने के लिए एंडी ए एक करोर घरों में सोलर परना लगाने के लिए एंडी ए तीन करोर लगपती दीदी बना लेके लिए एंडी ए देश के कोने कोने में बंदे बारत ट्रेंग चलाने के लिए विक्सित भारत विक्सित बिहार के लिए एक बार फिर आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके पुरी ताकत जबोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद पारत बहुत भारत माता की रखा की बहुत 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 दो अन्यवाद